आप बहु तुम्हें एक चीज देनी थी जी मा बहु ये लो अपने कमरी की चब ही बड़े घर की बहु दोस्तो ये एक निव अपकमिंग भोचपूरी फिल्म थी लेकिन दोस्तो आपकी इंतजार की घड़िया खतम हो चुकी है इस फिल्म को रिलीज कर दिया जा चुका है जिया दोस्तो और आप भी देख सकते हैं बिल्कुल फ्री में और यूटूब पे ही दोस्तो ये फिल्म संचीता बनर जी की है और परिवारिक फिल्म है और संचीता बनर जी को तो आप भली बाती जानते ही है कि वो भोचपूरी में तमाम तरह की फिल्में करती हैं चाहे वो एक्शन फिल्म हो या फिर फाइट या किसी भी तरह का फिल्म हो वो करने के लिए जानी जाती हैं लेकिन दोस्तो आजकल संचीता बनर जी सिर्फ और सिर्फ परिवारिक फिल्में कर रही हैं तमाम तरह की फिल्में उनके भोचपूरी में आ रही हैं लेकिन परिवारिक फिल्में जो आ रही हैं वो सुपर डूपर हीट हो रही हैं दोस्तो बड़े घर की कोई ये नाम सुना सुना सा लग रहा होगा क्योंकि इस तरह के नाम की फिल्में भोचपूरी में नहीं बलकि हिंदी में बहुत पहले ही आ चुकी है लेकिन दोस्तों भोचपूरी में इसका आगमन हुआ है और कोपी पेश्ट का मामला तो भोचपूरी में हमेशा से चलते ही रहता है तो इस फिल्म में बहुत ही अच्छी अभिनेतरी संचीता बनर जी दिखने वाली है और परिवारिक फिल्म होने वाला है इस फिल्म को देखने के बाद आपको ऐसा एहसास होगा कि घर में बहुत सारी कमिया होती है बहुत को ले करके जिसको इस फिल्म में दिखाया गया है और तमाम तरकी घटनाओं को इस फिलिम में दिखाया गया है हाँ वो अलग बात है इस फिलिम में लोकेशन आपको देखने को नहीं मिलेगा अच्छे अच्छे जगह हो की क्योंकि ये फिल्म परिवारिक है और परिवार की मुद्दे जो होते हैं वो एक घर में ही होत दोस्तो पर तीभा पांडे जो है ओ भोचपूरी में रवी किसंजी मनोस दिवारी जी के साथ बहुत पहले ही काम कर चुकी है खास बात ये दोस्तो कि आज के नई यूथ भोचपूरी के जो सुपर इस्टार सिंगर के रूप में आजकल जाने जा रहे हैं चिन का नाम निल कमल सिंग के साथ भी इन्होंने कई सारे गानों में एलबम में काम किये हैं 2014-15 में दोस्तो अब ये सास बन करके हमारी भोचपूरी इंडस्ट्री में फिर से आई है और तमाम तरह के फिल्में ये कर रही है तो हम आपको बड़े घर की जो बहु फिल्म है इसकी कहानी भी आ आ रही है जो भी डायलग हो रहा है वो हिंदी में हो रहा है क्योंकि ये कौपी किया हुआ फिल्म है और इस फिल्म को देखने के बाद आपको ऐसा कुछ खास एक्स्प्रेशन इसमें डायलग के थूरू नहीं होगा क्योंकि इस फिल्म में बहुत से नय-nय कलाकार बट आप देखेंगे ये स्टोरी समझेंगे तो साइध आपको अच्छा लग सकता है तो चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे की बातों को बताते हैं दोस्तों इस फिलिम में सबसे पहले हम बात करें जैसा कि हमने आपको बताया कि मुख अभिनेतरी जो है संचीता बनर जी है तो जी हैं दोस्तों संचीता बनर जी इस फिलिम के मुख अभिनेतरी है निसार खान इस फिलिम के अभिनेता है कुलान सिंग कुनाल सिंग राचपूत इसमें दिखेंगे परतीबा पांडे जिनका हमने नाम आपके समक्ष रखा था परतीबा पांडे इसमें दिखेंगी अ निर्माता जो हैं अमित कुमार गुपता हैं जिनके पैसे के वज़ा से इस फिल्म को बनाने में सफलता मिली है और फिल्म बन करके कम्पलीट हो गई थी और इस फिल्म को रिलीज भी कर दिया गया है तो दोस्तो उसका सरे अमित कुमार गुपता को जाएगा इस फिल्म के डा पशेकुमार पांडे इस फिलिम के लेखक हैं और काफी बेकार स्टॉरी आपने लिखी है, क्योंकि हमने इस फिलिम के ट्रेलर को भी देखा और फिल्म को थोड़ा भगा भगा कर भी देखा, तो पता चला कि इस फिलिम की कहानी जो है, कुछ अलग नहीं है, क्योंकि भोजप मैंन है वो अपना सेल करेगा तो इनकी भी बुराई नहीं है मैं इनकी बुराई नहीं कर रहा हूं यह अपने जगाव पर ठीक है बाकि जो आज के नई यूथ है वो इस तरह की फिल्म देखने की चेश्टा बिल्कुल नहीं करते केकि उन लोगों को फाइट वाला और आजकल की जो जेनरेशन है उनको कुछ अलग-अलग टॉपिक की फिल्में चाहिए अलग-अलग कहानी की जो रियल स्टोरी हो उस बेसिस पे जो फिल्म काफी मतलब उनकी अंदर ये उत्सुक्ता देखी जा रही है कि जो भी फिल्में आ रही है जैसे नणत, देवरानी जेठानी मतलब तमाम फिल्में दोस्तों तमाम फिल्में बढ़की बहु छोटकी बहु आज कल देखा जा रहा है कि इसका ट्रेलर जब से रिलिज हुआ है दो मिलियन इसका विउज होने वाला है तीन दिनों में मातर तीन दिनों में तो दोस्तों आप अनुमान लगा सकते हैं कि इस तरह के फिल्में किसना हलचल लाके रख दे रही है यूट्यूब पे तो इसी तरह के दर्शक फिल्म भी देखना चाह रहे हैं तो चलिए ठीक है दूस्तों DaoP के लिए सावन प्रजापती जाने जाएंगे परजेक्ट हेट के लिए नगेंदर यादो कुरियोग्राफर के लिए संजै कोबे ज्यान सिंग आर्ट के लिये विनोध जी लायट पोड़क्शन के लिए संतोस प्रजापती निलेश जी जाने जाएंगे पोस्ट पोड़क्षन के लिए आई विजन इस्टूडियो डिजाइनर के लिए परशांद जी मुजिक लेबल के लिए Captain Music डिजिटल पार्टनर के लिए Captain Video Private Limited डिजिटल मार्केटिंग के लिए अस्वनी कुमार, अनीश कुमार, मधुसैनी, इसा अले, सोनु कुमार, राज कुमार, सोनम, हरसित जीत जाने जाएंगे दोस्तो, कैप्टैन, कैप्टैन, वीडियो प्राइमेट लिम्टेड, जो कैप्टैन करके आपको यूटूब पे एक चैनल मिल जाएगा जिस पे इस फिल्म को रिलीज कर दिया जा चुका है, हलाकि वो बात अला गया कि छोटे-छोटे क्लिप्स अपलोड इट किये जा रहे हैं लेकिन अगर आप फिल्म देखना चाहते हैं, तो हमें कमेंट में बताइए, हम आपको उसको पूरा फिल्म एक साथ प्रवाइड कराने का प्रयाश करेंगे दोस्तों, ये जो फिल्म है, ये एक पारिवारिक फिल्म है, और बड़े घर की बहु, आपको टाइटल सहीं पाता चल रहा होगा कि जो बहु है, ओ किसी बड़े घर के, यानि रईस घर की बेटी है, और जब अपने आती है, तो उसका चाल चलन क्या होता है, अपराने साने का जो डंग होता है, इनी सारी चीजों को इस फिल्म में दिखाया गया है, तो बेहतरीन फिल्म लगेगी, आपको 80s, 90s की जो फि फिल्म उसकी याद दिला देगी इस तरह की फिल्में दोस्तों, इस तरह की फिल्में उसी समय आया करती थी, और दरश्रक बड़े चाव से देखा करते थे, और अभी भी घर की मतायवे ने उस तरह की फिल्में देखना पसंद करती हैं, और देखती भी हैं, चलिए दोस्त हुआ अच्छे परिवार मतलब अमीरी में उनके पीता के पास पैसा होता है और उनके पास भी होता है जब उनका साधी प्रेम के वज़ब से एक ऐसे घर में हो जाता है जहां पे हर एक चीजे धंग से की जाती हो हलाकि उनकी वोग भी गरिब नहीं होते उनका परिवार भी एक काफी सुखमय परिवार होता है जो हीरो है इस फिलिम में जिनका नाम हमने आपको बताया है सुरू में ही दरसल दोस्तों उनके परिवार में भी जो लोग होते हैं वो काफी सहज और शरल रहंग से रहने का प्रयास करते हैं और जो अमीर घर की बेटी यानि संचीता बनर जी जब अपने सुशुराल आती है तो उनका भी रहन सान अच्छा होता है बट दोस्तों उनके पास पैसा होता है जिसके बज़ा से ओपने जो भी उनके दिमाग में आता है कुछ खाने का कुछ पीने का या फिर कुछ अलग तरह की चीज़े करने का जो पैसे से हो सकता है दोस्तो इस से परभाव जो है पड़ता है जो heeroo के मा हैं उनके उपड़ क्योंकि वो बड़े ढंग से अपने परिवार को सुरु से ही चला कर रही होती है और जैसा हमने आपको बताया इस फिल्म में परतीभा पांडे इस सास के किरदार में दिखेंगी जो की हीरो की मावनी हुई है तो दोस्तों वहीं जो है अपने जो भी मतलब जैसे कि एक बार क्या होता है कि संचीता बनर जी को कुछ बर्गर पिज्जा वगेरा वगेरा चीज हुई होती है और उनका सेलेक्ट हो गया हुआ होता है लेकिन घर में जो है हीरो की मा बड़े ही प्यार से छोले भटूरे बनाई हुई होती है और छोले भटूरे जो है उनके बेटे की काफी पसंद होती है तो काफी खुस होते है छोले भटूरे देखकर के जो इस फिल्म क नहीं जाता और वो क्या करती है पता है वो ये करती है कि जो order हुआ होता है वो समान आ जाता है पिज़ा बर्गर और वो जो भी उनके बजेट होते हैं उनके पीता होते हैं मतलब ससूर वो सभी को ऐसे तौफे के तौर पे देती हैं और ये जो है देखा नहीं जाता है उनकी स मेरा बेटा जो है क्या था और क्या हो गया मैंने कितने लाड़ प्यार से जो है इससे पाला है और शांत ही सांत इतने प्यार से इसके लिए छोले भटूरे बनाया है लेकिन इसको पिज्जा बर्गर खाने का कैसे दिल कर दिया ये अपनी मा की इक्षाओं को कैसे मार शकता है हलाकि इस फिल्म में उस situation पे ये दिखाया जाता है कि hero को ये अंदर से 2-3 दिनों से चेश्टा होती है कि burger मिल जाए तो अच्छा रहेगा और मिल जाता है तो काफी खुस हो जाते हैं तो इस तरह की सास बहुए के लफडे जो है इस फिल्म में आपको देखने को मिलते रहेंगी जी हाँ और संचीता बनर जी इसमें तो माहिर है काफी सास भी कभी बहुती सासु जी तुने कदर ना जानी सास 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 मतब सास का जो टाइटल लगा है संचीता बनर जी के फिल्मों के उपर ओ सुपर हीट रही है और तमाम फिल्में उनकी मार्केड में अभी भी सुपर हीट रही है और चल भी रही है तो दोस्तो इसमें कोई दोराय नहीं है कि संचीता बनर जी एक बहुत अच्छी अभिनेतरी है क्योंकि उन्होंने तमाम फिल्में भोजपूरी में करी है तमाम फिल्में उनकी शुपर हिट रही है तो दोस्तों देखना ये है कि क्या ये फिल्म भोजपूरी ये जो फिल्म है ये उतना मुकाम हासिल कर पाती है इस फिल्म को TV चैनल पे रिलिज कर दिया जा चुका था लगबग एक मंथ पहले ही इस फिल्म को TV चैनल पे रिलिज कर दिया जा चुका है बट इस फिल्म की दर्शक जो है आप तो जानते हैं भोजपूरिया जो दर्शक है जो घर की मताय बहने हैं ओ फिल्में देखना चाहती हैं तो यूटूब पे देखेंगी क्योंकि उनको यूटूब पे देखना काफी पसंद है और भोजपूरी फिल्म के चहेते जो है तो उनको यूटूब पे बड़ा मज़ाता है फिल्म रिलीज कर दिया चुका है पूरा फील्म आपको देखने को नहीं मिलेगा अगर हाँ देखना चाहते हैं तो ब्यारी मस्ती.in पे जाकर के आप वहां मिल जाएगा फिल्मे जो फिल्म में रिलीज होती है HAVEाँ पे देखने को मिल जाता है साध हो लीगल हो या उनलीगल हो, इसके बारे मुझे नहीं पता बट वहाँ पे मिल जाता है तो दोस्तों, आपने समझा कि बड़े घर की बहु जो फिल्म है इस फिल्म की कहानी क्या होने वाली है तो ये परिवारिक मुद्दे पे ही ये फिल्म पूरा कंपलीट बना है और बहुत अच्छी फिल्म है आप इसको ठीक बोल सकते हैं इस फिल्म की रेटिंग आप देना चाहा है दस में से तो साथ आप दे ही सकते हैं और बात करें दोस्तों संचीता पनर जी की आगे आने वाल फिल्मों के बारे में तो उनका एक फिल्म आया था कुछी महीनों पहले एक डेड़ मंथ कोक जिसमें पर्दी पांडे चिंटू मुख अभिने किया है और संचीता बनर जी मुख अभिनेतरी दोस्तों उस फिल्म को भी काफी दर्शकों ने सराहा क्योंकि उस फिल्म में दि सुना सुना लग रहा है आखिर मैं कब दादा बनूंगा कब दादी बनूंगी तो इसके वज़ा से उनके उपर काफी जीमेमारिया आ जाती है और खुद संचीता बनर जी अपने हस्वेंड को किसी और के पास सोने के लिए भेजती है और फिर क्या दोस्तों मामला यहीं से बिगणना सुरू हो जाता है और बच्चा जब हो जाता है तो जो लड़की होती है उसके प्रती इनका लगाव प्रदी पांडे चिंटू का बढ़ते जाता है और जो लड़की होती है वो पैसे के खातिर करती है लेकिन उस लड़की का भी लगाव अपने बेटे बच्चे के प्रती काफी ज़्यादा होता है लेकिन और करे लोग तो करे क्या इसी confusion में सभी लोग चल रहे होते हैं लेकिन एक समाई ऐसा आता है जो लड़की होती है अपने बच्चे को ले करके भाग जाती है और परदी पांडे चिंटू भी उनको मान समान देना चाहते हैं संचीता बनर जी अपने हकी लड़ाई लड़ने लगती है कि मैं इस घर की बहु हूँ आप उसके साथ कैसे जा सकते हैं इनको बुरा लगने लगता है तमाम तरह की बातें दोस्तों उल्जाने उस फिल्म में को फिल्म में डाली गई है और परदीपांडे चिंटू की भी ऐसी तमाम भोजपूरी फिल्मे हैं जो एक के बाद एक आने वाली है जैसे वन मैन आर्मी वन मैन आर्मी फाइट एक्सन जो की नई यूथ हैं उस तरह की फिल्म में देखना चाहते हैं उसमें कई अभिनेतरिया हैं जो की प्रेमगीत की अभिनेतरी हैं प्रेमगीत जो की परदीपांडे चिंटू की ही फिल्म है जिसमें एक अभिनेतरी का आगमन हुआ था तो उस अभिनेतरी को भी आप उस फिल्म में वन मैन आर्मी में देखेंगे और बेबी काजल जो की काफी विवादों में भोचपूरी में रह चुकी हैं और तमाम तरह के गाने गाये हैं छोटे चलिया के साथ भी उनका कई सारे बाते विवादे सुनी गई थी तो दोस्तों उनको भी आप One Man Army फिल्म में देखेंगे Second Lead Actress के तौर पे तो ये सारी information हमने आपको दिया इस वीडियो के माध्यम से उमीद है ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा अच्छा लगा है तो इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए मेरे दोस्त मेरे भाई मेरी जान सब्सक्राइब कर दीजिए चलते हैं जै मातादी जै हमया की